Namskar दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nya Career में। दोस्तों, यदि आपको भी pm kisan में ekyc करने में ये आधार नॉट रिस्पॉन्स वाली प्रॉब्लम आ रही है तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, इस प्रॉब्लम को किस प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं आज के इस वीडियो में सब कुछ सारी प्रक्रिया आपको बताने वाला हूँ। यदि आपको भी जानना है तो हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारी इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इसके लिए दोस्तों आप सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं बायोमेट्रिक वाला जो आपको ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों हम पहले यहाँ पर लाइव देख लेते हैं क्या वाकई में ये समस्या आ रही है या नहीं आ रही है। अब यहाँ पर दोस्तों हम अपना आधार नंबर टाइप करेंगे, उसके बाद ये जो कैप्चर कोड दिया है इस कैप्चर कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देंगे। आपके पास जो भी कैप्चर कोड आएगा वो आप फिलअप करेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं हमने कैप्चर कोड फिलअप कर दिया। अब सर्च बॉक्स पर क्लिक कर दिया। सर्च बॉक्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालने का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे अब आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। अब दोस्तों आपको ये गेट मोबाइल ओटीपी का ऑप्शन मिलता है, जिस पर क्लिक करके आप अब अपने मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी मंगाएंगे। तो चलिए दोस्तों गेट मोबाइल ओटीपी पर भी क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों जब आप गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, कृषि कर सीपी कृषि करके ओटीपी का नाम होगा दोस्तों। जब तक दोस्तों ओटीपी आ रहा है, यदि आपने हमारी इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे दोस्तों हमारा ओटीपी आ चुका है, तो चलिए इस ओटीपी को टाइप कर लेते हैं। अब आपका ओटीपी जो भी होगा दोस्तों वो सिंपली यहाँ टाइप करेंगे, उसके बाद सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर देख सकते हैं अब आपके सामने नीचे चार ऑप्शन खुल के आए हैं। अब इनमें से आपके पास जो भी फिंगरप्रिंट डिवाइस अवेलेबल है दोस्तों वहां से आप अपने फिंगर को स्कैन करेंगे। यहां पर देख सकते हैं दोस्तों हमने मंत्रा को स्कैन किया है, तो यहां पर देख सकते हैं एक पॉपअप आया है कि पुट your finger, यानी कि अपनी फिंगर रखिए। अब यहाँ पे हम जब फिंगर रखते हैं दोस्तों तो यहाँ देख सकते हैं कैप्चर सक्सेसफुली हो चुका है। ओके पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करके आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपको वो एरर आ जाएगा। यहाँ पर अभी देख सकते हैं दोस्तों कुछ सेकंड तक लोड लेगा, उसके बाद देख सकते हैं हमें ये एरर आ चुका है। अब इस एरर को सॉल्व कैसे करेंगे दोस्तों, तो चलिए अब आपको आगे की प्रक्रिया बताता हूँ। इसके लिए अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं सबसे लास्ट में एक ऑप्शन मिलता है करेक्ट आधार नंबर का, आपको सिंपली इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो उसके बाद आपके पास यहाँ पर दो बॉक्स बन के आते हैं, जहाँ पर फर्स्ट वाले में अब आपको अपना आधार नंबर वापस टाइप कर देना है। आधार नंबर टाइप करने के बाद दोस्तों ये जो कैप्चर कोड दिया गया है इस कैप्चर कोड को यहाँ पर इस बॉक्स में फिलअप कर देंगे। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर कैप्चर कोड को भी फिलअप कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों जब आप कैप्चर कोड को फिलअप कर देते हैं तो आपको यहाँ पे जो सर्च का ऑप्शन मिलता है सिंपली इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना। जब आप सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो ऊपर देख सकते हैं आपको एक छोटा सा पॉपअप मैसेज आता है जहां पर आपको दिखा लेगा यदि आपका आधार कार्ड सही है दोस्तों तो करेक्ट लिखा हुआ मिल जाएगा, आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों दोस्तों आपको जो प्रॉब्लम आ रही थी इसको सॉल्व करने के लिए बस आपको इतना ही काम करना था।
बस
अब यहाँ पे हम अब दोबारा जब केवाईसी करने जाएंगे तो हमारी केवाईसी सक्सेसफुली हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों आपको लाइव करके दिखाता हूँ। हम यहाँ पे वापस अपना आधार नंबर टाइप करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारा ये जो इमेज है कैप्चर कोड, इसको यहाँ पे फिलअप करेंगे। दोस्तों यदि आपको कोई डाउट हो तो आप comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। यदि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो भी आप हमें comment बॉक्स में बता दीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो है यहाँ पे इमेज कैप्चर दिया गया है, इसको टाइप कर दिया। उसके बाद दोबारा सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम सर्च बटन पर क्लिक करते हैं दोस्तों तो हमें वापस गेट मोबाइल ओटीपी का ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पहले दोस्तों हम अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे, जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा वो दोबारा आप यहाँ पर टाइप करेंगे।
यहाँ
उसके बाद गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो अब आपके मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी गया है वो ओटीपी आपको यहाँ पर दोबारा फिलअप करना होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम कुछ सेकंड दोबारा इंतजार कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा ओटीपी अब आ चुका है, हमने ओटीपी टाइप कर दिया। वापस हम सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट ओटीपी पे क्लिक करेंगे दोस्तों वापस आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे। हम वापस यहाँ पे दोस्तों कैप्चर फॉर मंत्रा वाला डिवाइस ही वापस सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही हम कैप्चर फॉर मंत्रा वाला डिवाइस सेलेक्ट करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक पॉपअप मैसेज आ चुका है, आएगा, जहां पे अब आपको वापस अपना फिंगर रखने को बोला जाएगा। तो अब यहां पे दोबारा जब आप फिंगर रखते हैं दोस्तों तो ऊपर देख सकते हैं आपको सक्सेस का ऑप्शन मिल जाएगा। सबमिट बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे अब आप लाइव देखिएगा कि केवाईसी होती है नहीं होती। यहाँ पे ऊपर आप पढ़ सकते हैं दोस्तों ई के वाई सी डन हो गई है। अब यहाँ पे पेमेंट करने के लिए ऑप्शन आ चुका है। तो दोस्तों आपने देखा है वहाँ पे हमें जो एरर आया था फर्स्ट बार में, सेकंड बार जब हमने यहाँ पे वापस केवाईसी किया तो यहाँ पे हमारा एरर हट चुका है। तो दोस्तों यदि आपको भी वो प्रॉब्लम आ रही थी तो आप इसको इसी प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। अब हम दोस्तों यहाँ पे अपना पेमेंट कटाएंगे। सीएससी से पेमेंट कटाना सभी को आता होगा, यदि नहीं आता है तो वीडियो में देखिएगा, सभी स्टेप्स को फॉलो करिएगा तो आपकी ई के वाई सी सक्सेसफुली हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप कर दिया है वैलिड। अब यहाँ पे हमें दोबारा ऑप्शन आया है वॉलेट पिन का, तो आपका जो भी वॉलेट पिन होगा दोस्तों वो टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप पे पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो उसके बाद जो है आपका पेमेंट अब कट जाएगा सीएससी के माध्यम से।
यहाँ पे दोस्तों
दोस्तों आप देख सकते हैं पेमेंट कटने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने यहाँ पर जो है रिफ्रेश होकर के यहाँ पर आपकी जो रिसिप्ट है इस प्रकार से आ जाएगी। अब आपको इस रिसिप्ट को प्रिंट आउट करके निकाल लेना है या फिर कस्टमर को दे देना है जिसकी आप केवाईसी कर रहे हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप जो है अपनी ई के वाई सी को सक्सेसफुली कर सकते हैं इस आधार वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करके। जी हाँ दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि अगली बार जब भी हम ऐसी लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशनल वीडियो डालें तो आप तक जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।